Hello everyone, welcome back to the channel. और आज है हमारे बीआरएस का पार्ट नंबर 2, और जिसमें हम देखेंगे कि जो हमारी कैश बुक और पासबुक में डिफरेंसेस क्रिएट हो रहे हैं उन डिफरेंसेस के रीजंस क्या हैं। यानी कि कुछ ट्रांजैक्शन जो हमें बैंक यानी कि पासबुक में नजर आती है वो कैश बुक में नहीं है, और अगर कैश बुक में नजर आती है तो वो पासबुक में नजर नहीं आ रही, जिसके कारण हमारी कैश बुक और पासबुक में डिफरेंसेस क्रिएट हुए। तो सबसे पहला जो रीजन है वो रीजन है टाइमिंग। टाइमिंग का मतलब है कि हमने किसी को चेक इशू किया या हमने अपने चेक को बैंक में डिपॉजिट किया, तो जब हमने चेक को डिपॉजिट किया या चेक को इशू किया, हमने उसी समय उसी दिन उसी समय उसी दिन हमने उस ट्रांजैक्शन को कैश बुक में रिकॉर्ड किया, लेकिन पासबुक में वो ट्रांजैक्शन बाद में रिकॉर्ड हुई। एग्जाम्पल, मैंने यहां पे बेटा ट्वेंटी नाइन्थ को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल को एक चेक इशू किया या चेक डिपॉजिट किया, तो वो तुरंत ट्वेंटी नाइन्थ को तो बैंक में प्रेजेंट नहीं होगा या बैंक में क्रेडिट नहीं होगा, बैंक में 2 या 3 दिन लग गए, तो अप्रैल मंथ क्लोज हो गया। और जब अप्रैल मंथ क्लोज हो गया तो हमने देखा कि ये चेक जो हमने इशू किया या डिपॉजिट किया वो कैश बुक में नजर आ रहा है, लेकिन पासबुक में वो रिकॉर्ड नहीं हुआ, क्योंकि पासबुक में रिकॉर्डिंग के लिए वो टाइम लेता है। तो सबसे पहला रीजन क्या हो गया? टाइमिंग। और दूसरा रीजन हो गया बेटा कि कुछ ट्रांजैक्शंस ऐसी होती हैं जो बैंक में रिकॉर्ड हो जाती हैं और उसकी इंटीमेशन हमें नहीं मिलती। जिस दिन हम अपनी पासबुक को अपनी कैशबुक के साथ कंपेयर करते हैं तब हमें पता लगता है ये ट्रांजैक्शन तो बैंक में हो गई, लेकिन इसका इंटीमेशन हमें नहीं मिला। लाइक बैंक ने हमें कोई इंटरेस्ट क्रेडिट किया, बैंक ने कोई चार्जेस लगाए, या फिर कोई कस्टमर आकर के डायरेक्टली बैंक में अमाउंट डिपॉजिट करके चला गया और हमें उसने बताया नहीं। बैंक ने हमारे बिहाफ में डिविडेंड कलेक्ट किया या इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट कलेक्ट किया, इन सभी की हमारे पास कोई भी इंटीमेशन यानी कि जानकारी नहीं है, तो वो ट्रांजैक्शन बैंक में यानी कि पासबुक में तो प्लस या माइनस हो गई, वो कैशबुक में प्लस और माइनस नहीं हो पाई। तीसरा रीजन है बेटा एरर्स यानी कि गलतियां। हमने कोई चेक इशू किया, वो दो बार कैश बुक में रिकॉर्ड हो गया, या फिर वो रिकॉर्ड ही करना हम भूल गए, या फिर हमने अपनी कैश बुक को डेबिट साइड या क्रेडिट साइड को ओवरकास्ट कर दिया, चेक रिसीव तो किया, कैश बुक में एंटर भी कर दिया, लेकिन उसे बैंक को देना भूल गए, तो यहाँ पे बेटा क्रिएट हो गया एक difference, this is called errors. तो बस यहाँ पे ओनली थ्री रीजंस हैं। टाइमिंग, ठीक है ना, टाइमिंग में दो चीजें आ गई हमारे पास, कुछ ट्रांजैक्शन जो बैंक ने रिकॉर्ड करी हमने रिकॉर्ड नहीं करी, और कुछ एरर्स बैंक की तरफ से भी हो सकते हैं, वो हमारे बिजनेस की तरफ से भी हो सकते हैं। तो केवल ये थ्री रीजंस हैं जिसकी वजह से हमारी कैश बुक और हमारी पासबुक में डिफरेंसेस क्रिएट होते हैं। चलिए एक बार और थोड़ा अच्छे से इन तीनों डिफरेंसेस को, मतलब तीनों रीजंस को अच्छे से पढ़ते हैं। तो सबसे पहला रीजन मैंने बताया difference due to timing. Difference due to timing में केवल हमें दो चीजें मिलने वाली हैं, cheque issue but not presented और चेक डिपॉजिटेड। टाइमिंग वाले में दो चीजें मिलने वाली हैं, जिसमें पहली चीज है बेटा cheque issued but not presented for payment, second one है cheque deposited but not credited by bank, credited या क्लियर्ड बाय बैंक। जो दूसरी चीज आपको मिलेगी बेटा, transactions recorded by bank only. देखो जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स मैंने लिए बेटा, बैंक ने कुछ चार्जेस लगाए जो पासबुक में नजर आएगा, कैश बुक में नहीं है। बैंक ने इंटरेस्ट अलाउ किया, डिविडेंड कलेक्ट किया या इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट किया, या किसी कस्टमर ने डायरेक्टली हमारे अकाउंट में पैसा जमा कर दिया, या फिर हमारी इंटीमेशन पे बैंक ने हमारे बिहाफ में कोई पेमेंट कर दी, और ये चीजें हम कैश बुक में रिकॉर्ड नहीं कर पाए या हम भूल गए, व्हाटएवर, तो यहाँ पे डिफरेंस क्रिएट हो गया। जब मैं बात करूँगा एरर्स की, जो कि हमारा थर्ड रीजन है, तो यहाँ पे बेटा मैंने एक चेक इशू किया या एक चेक डिपॉजिट किया, उसे रिकॉर्ड करना भूल गया, या फिर उन्हें दो दो बार रिकॉर्ड कर लिया, तो कुछ ऐसी गलतियाँ हमने कर दी जिसकी वजह से डिफरेंसेस क्रिएट हो गए। तो बस इतने नॉर्मल डिफरेंसेस हैं, इन्हीं के बारे में हम बात करेंगे। और अब हम बात करेंगे कि जब हम पासबुक, सॉरी, जब हम बैंक रिकंसिलेशन स्टार्ट करेंगे, जब हम बीआरएस स्टार्ट करेंगे तो स्टार्टिंग पॉइंट क्या होगा, क्योंकि हमारे पास दो दो चीजें हैं, एक हाथ में रखी है पासबुक और एक में है कैश बुक, तो दोनों में से किसी एक को बेस बनाएँगे और उसे दूसरे के साथ करेंगे कंपेयर। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आगे का टॉपिक, जिसमें स्टार्टिंग पॉइंट के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। अभी तक जितना भी पढ़ा उसमें एक बात तो समझ में आ गई कि बीआरएस के अंदर हम अपनी कैश बुक की ट्रांजैक्शंस को बैंक यानी कि पासबुक की ट्रांजैक्शन से कंपेयर कर रहे हैं।
या फिर पासबुक की ट्रांजैक्शंस को कैश बुक की ट्रांजैक्शन से कंपेयर कर रहे हैं। यानी कि जब भी हम लोग बैंक रिकंसिलेशन करेंगे तो एक जो हमारी पासबुक है और कैश बुक है, इन दोनों को कंपेयर करेंगे। लेकिन कंपेयर करते समय हमें एक बात ध्यान रखनी है, किसी ना किसी एक को हम बेस मानेंगे। यानी कि जब हम स्टेटमेंट तैयार करेंगे, या तो वो स्टेटमेंट तैयार होगी अकॉर्डिंग टू कैश बुक या फिर होगी अकॉर्डिंग टू पासबुक। अब यहाँ पे जब आप कैश बुक या पासबुक किसी से भी, जो भी आपका स्टार्टिंग पॉइंट है, क्वेश्चन जो बताएगा, जब स्टार्ट करेंगे तो हमें बहुत अच्छे से बेटा समझना है कि क्वेश्चन एग्जैक्टली हमसे क्या चाहता है। क्योंकि अगर वो balance as per cash book चाहता है तो वो पॉजिटिव या नेगेटिव कुछ भी हो सकता है। अगर वो चाहता है बैलेंस जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो होना चाहिए बैलेंस एज पर पासबुक, तो वो भी पॉजिटिव और नेगेटिव कुछ भी हो सकता है। तो अब यहाँ पे समझने वाली बात है कि जो स्टार्टिंग पॉइंट होगा हमें कैसे पता लगेगा कि वो पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अगर क्वेश्चन ये कहता है कि पॉजिटिव बैलेंस, तो क्या-क्या स्टेटमेंट्स होंगी। अब स्टेटमेंट्स की अगर मैं बात करूँ तो स्टेटमेंट्स क्या-क्या होंगी बेटा। यहाँ पे जब हम बात करेंगे balance as per cash book की, तो उसका पॉजिटिव या नेगेटिव कुछ भी बैलेंस हो सकता है। अगर पॉजिटिव बैलेंस है तो उसकी स्टेटमेंट्स क्या-क्या होंगी। Debit balance as per cash book, sorry balance as per cash book लिखा होगा, या debit balance as per cash book लिखा होगा, या फिर favourable balance as per cash book लिखा होगा। तो इन तीनों का एक ही मतलब है। अगर क्वेश्चन कहता है overdraft balance as per cash book, या फिर credit balance as per cash book, या फिर unfavourable balance as per cash book, तो इसका मतलब है ये नेगेटिव है, negative balance as per cash book. इसी तरीके से balance as per passbook, credit balance as per passbook और favourable balance as per passbook, इन तीनों का एक ही मतलब है, यानी कि positive. Overdraft balance as per passbook, debit balance as per passbook और unfavourable balance as per passbook, इसका मतलब है नेगेटिव बैलेंस। यानी कि जब भी आप क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझना है। अगर क्वेश्चन ये कहता है कि स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो है कैश बुक का, तो अब पता कैसे लगेगा ये बैलेंस पॉजिटिव है नेगेटिव है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है balance as per cash book, या लिखा हुआ है debit balance as per cash book, या फिर लिखा हुआ है favourable balance as per cash book, तो ये क्या है, पॉजिटिव बैलेंस है। क्वेश्चन में लिखा हुआ है overdraft balance as per cash book, या फिर लिखा हुआ है credit balance as per cash book, या फिर लिखा हुआ है unfavourable balance as per cash book, तो इन सभी का जो मतलब है वो है नेगेटिव बैलेंस। इसी तरीके से पासबुक में मैंने बताया बेटा बैलेंस एज पर पासबुक, या फिर credit balance as per passbook या फिर favourable balance as per passbook. तो यह है पॉजिटिव बैलेंस। मैं इतना इसलिए ये बता रहा हूं बेटा बार बार, यहीं पे गलती होती है। स्टार्टिंग पॉइंट में अगर गलती हो गई ना तो पूरा क्वेश्चन खत्म। अब overdraft balance as per passbook या फिर debit balance as per passbook और over sorry unfavourable balance as per passbook, ये है नेगेटिव बैलेंस। एक बात देखिए बेटा, यहां पे पॉजिटिव डेबिट बैलेंस है, यहां पे क्रेडिट बैलेंस है, यहां नेगेटिव क्रेडिट है, यहां पे debit credit I mean debit जो है वो नेगेटिव है। चलिए यहां पे एक छोटा सा एग्जांपल समझते हैं, ट्रांजैक्शंस को कैसे कैसे पुट करेंगे, कैसे हम एक फॉर्मेट बनाएंगे। तो फॉर्मेट बड़ा सिंपल होने वाला है, जिसमें यहां पे एक कॉलम है, ये लाइन ड्रॉ मैंने ऐसी की है, अब इसको हटा देता हूं अभी। यहां पे रीजंस आएंगे, प्लस आइटम्स और माइनस आइटम्स, ये एक छोटा सा फॉर्मेट है बस, ठीक है ना। इसमें डेबिट क्रेडिट की जरूरत नहीं है, प्लस आइटम, माइनस आइटम्स और एक पर्टिकुलर। अगर आपका starting point balance as per cash book है तो balance as per cash book का अमाउंट आएगा प्लस आइटम में, और बीच में और लिखा है बेटा overdraft balance as per cash book है तो वो आएगा माइनस में। सिर्फ इतना सा समझना है कि balance as per cash book दिया है तो वो स्टार्टिंग पॉइंट पॉजिटिव में आएगा, प्लस आइटम में आएगा। अगर overdraft balance as per cash book दिया है तो जो स्टार्टिंग अमाउंट है वो माइनस में आएगा, राइट। और उसके बाद जितनी भी ट्रांजैक्शंस हैं, चाहे वो balance as per cash book की है, चाहे overdraft balance as per cash book की है, सभी का ट्रीटमेंट बिल्कुल सेम होगा। ठीक है जी। अब मैंने आपको क्या समझाया कि जो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है वो है कैश बुक। तो अब देखिएगा बेटा, जब स्टार्टिंग पॉइंट कैश बुक है तो इसे आप पासबुक से जब भी कंपेयर करेंगे तो जितना भी चेंज करेंगे वो कैश बुक में करेंगे। अब कैसे करेंगे, अब आपको अच्छे से समझने की जरूरत है। यहां पे इस तरीके से करना है बेटा, यह है मेरे पास कैश बुक और यह है पासबुक, यह है कैश बुक, यह है पासबुक। अब मैंने कहा cheque issued but not presented for payment, तो जैसे ही आपने चेक इशू किया आपने अपनी कैश बुक को माइनस कर लिया, लेकिन वो चेक अभी तक बैंक में प्रेजेंट हुआ ही नहीं, यानी कि बैंक से अमाउंट अभी तक डिडक्ट नहीं हुआ।
तो पासबुक तो वही है, कैश बुक नीचे आ चुकी है। तो इन दोनों को लेवल करने के लिए, इक्वल करने के लिए आप वापस से कैश बुक को प्लस कर देंगे, राइट। हमारा जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो कैश बुक है, इसलिए जितने भी चेंजेस आएंगे वो कैश बुक में आएंगे। चेक इशू किया तो वैसे ही आपने अपनी कैश बुक को माइनस किया, लेकिन वो प्रेजेंट नहीं हुआ, इसीलिए पासबुक वहीं की वहीं है। दोनों को बराबर करने के लिए अगेन मैं कैश बुक को प्लस कर दूंगा, यानी कि cheque issued but not presented for payment according to cash balance हम लिखेंगे प्लस में। अगेन एक और एग्जांपल देखते हैं। चेक डिपॉजिटेड, जैसे आपने चेक डिपॉजिट किया आपने अपनी कैश बुक को इंक्रीज कर दिया, लेकिन वो चेक अभी तक क्लियर नहीं हुआ, यानी कि आपकी पासबुक जहां पे थी वहीं पे है, आपके अकाउंट में वो पैसा नहीं आया। तो दोनों को बराबर करने के लिए, अगर बराबर करना है तो क्या करें, कैश बुक को माइनस कर देंगे। तो अब अगर cheque issued but not presented for payment था तो वो प्लस में आया, cheque deposited but not credited वो आएगा माइनस में, क्योंकि हमारा स्टार्टिंग पॉइंट क्या है, कैश बुक। एक और एग्जांपल लेते हैं। अब बेटा एक कस्टमर ने डायरेक्टली हमारे अकाउंट में पैसा जमा कर दिया, जिसकी जानकारी अभी तक हमारे पास नहीं है, कोई भी इंटीमेशन नहीं है। तो हमारे अकाउंट में जब पैसा जमा हुआ तो हमारा बैंक बैलेंस इंक्रीज हो गया। तो अब इसको बराबर करने के लिए स्टार्टिंग पॉइंट तो कैश बुक है, तो मैंने वापस से कैश बुक को प्लस कर दिया। आपको याद रखना है जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है केवल आप उसी में चेंज करेंगे। जैसे ही आपके अकाउंट में पैसा आया, कस्टमर ने डायरेक्टली आपके अकाउंट में डिपॉजिट किया, तो आपका बैंक बैलेंस इंक्रीज हो गया, तो पासबुक इंक्रीज हो गई। तो इसको बराबर करने के लिए आपने कैश बुक को भी प्लस कर दिया, तो अब आपका अमाउंट जो है वो आएगा प्लस में। अगेन अगर बेटा बैंक ने आपको इंटरेस्ट अलाउ किया, यानी कि आपका जो पैसा जमा था उस पर आपको इंटरेस्ट मिला, तो पासबुक इंक्रीज हो गई जिसकी इंटीमेशन हमारे पास नहीं थी। अब हमने देखा कि पासबुक तो इंक्रीज हो गई, बराबर करने के लिए हमने कैश बुक को भी इंक्रीज कर दिया, यानी कि प्लस कर दिया। तो बेटा <clears throat> इंटरेस्ट अलाउड बाय बैंक, ऐसे ही सेम बेटा interest on investment collected by bank या फिर डिविडेंड, सेम ट्रीटमेंट होगा। अब आप बताएँ बैंक चार्जेस का ट्रीटमेंट क्या होना चाहिए, क्योंकि जब हमारे को बैंक सर्विसेज देता है और बैंक सर्विसेज देते समय कहता है कि भैया हम तो आपसे चार्ज करेंगे, और कुछ टाइम के बाद बैंक ने चार्जेस लगा करके पासबुक को नीचे कर दिया। अब इसको बराबर करने के लिए हम अपनी कैश बुक को भी माइनस कर देंगे, ये लो, ठीक है ना बेटा। ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं कि हम पासबुक में जब स्टार्टिंग पॉइंट कैश बुक लेके चलेंगे तो इतनी सारे रीजंस आएंगे, तो किस रीजन का अमाउंट प्लस में आएगा और किस रीजन का अमाउंट माइनस में आने वाला है। तो बेटा यहां पे कैश बुक और पासबुक एक दूसरे के अपोजिट चलते हैं, तो मुझे बताने की जरूरत नहीं है कि अगर यही रीजंस होंगे तो जो प्लस में है वो माइनस हो जाएगा और जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा, लेकिन स्टार्टिंग पॉइंट सेम रहेगा, ठीक है ना। चलिए उसके बारे में भी अभी बात करेंगे, क्वेश्चन देखते हैं ताकि अभी आप लोगों का कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाए, क्योंकि यहां क्वेश्चन इजी होगा लेकिन उसकी लैंग्वेज थोड़ा सा आपको घुमा सकती है।